Hello friends, हमारे YouTube channel perfect signal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एलजी कंपनी का वॉशिंग मशीन, जो कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। इसकी लुक की बात करें तो इसकी लुक बहुत ही अच्छी खासी हमें मिली हुई है। इसकी कलर भी बहुत अच्छी खासी दी हुई है। बहुत सारे कलर में मार्केट में अवेलेबल है, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑफलाइन भी अवेलेबल है। आप कहीं से भी चाहो परचेज कर सकते हो। बट ये जो आप देख रहे हो वीडियो में जो हमारी वॉशिंग मशीन है एलजी कंपनी की, वो हमारी चेरी सॉरी डार्क रेड में अवेलेबल है। और भी बहुत सारे कलर अवेलेबल हैं ऑनलाइन, जैसे ग्रे हुआ और भी सिल्वर कलर हुआ, ये सब में कलर में अवेलेबल है। लेकिन जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं ये हमारा डार्क रेड कलर में अवेलेबल है। तो इस वीडियो में हम आपको इसके फंक्शन के बारे में बताएंगे, इसका कैसे यूज़ करना है, इसके क्या क्या फंक्शन है, कौन से बटन हमें कहाँ यूज़ करने हैं, क्या क्या मिला हुआ है, हर एक इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मैं देने वाली हूँ। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। आपको हम दिखाते हैं कुछ इसको ओपन करके। ये जो हमारा ऊपर में आप देख पा रहे हो, ये हमारा मेन ग्लास से बना ग्लास है पूरा जो मिल जाता है। ये मेरा ट्रांसपेरेंट नहीं है, हल्का ब्लैक कलर में अवेलेबल है। बट अंदर का जो हमारा आ, मतलब जो हम कपड़ा साफ़ करेंगे वो अंदर का हमारा दिख पा रहा है इस वाले ग्लास से भी। तो आइए इसको थोड़ा सा हम ओपन करते हैं डोर को और देखते हैं अंदर में हमें क्या क्या मिला हुआ है। तो इसको हम ओपन करते हैं और अंदर में आपको दिखा देते हैं। बहुत सारे वैसे हमें जैसे पाइप वगैरह हुए मिले हुए हैं। तो ये पाइप जो आप देख रहे हैं ये हमारा आउटलेट पाइप है, जिससे कि हमारा जो वेस्ट वाटर होगा वो इसी पाइप के थ्रू हमारा बाहर निकलेगा। तो इसको हम साइड रखते हैं और भी देखते हैं। और ये जो पाइप हम देख आप देख रहे हैं ये हमारा इनलेट पाइप है, जिससे कि जो हम ये हमारे नल नल, नल में कनेक्शन होगा और इसी के थ्रू हमारा जो वाटर है और इसमें इसमें आएगा। तो ये हमारा इनलेट पाइप हो गया। ये हमें कुछ मैनुअल वगैरह मिले हुए हैं। और ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा एंटी रैट कवर दिया हुआ है, जिससे कि हाँ, हमारे चूहे बहुत सारे वॉशिंग मशीन में होते हैं कि चूहों वगैरह के डर से चूहे कोई पाइप काट देते हैं या फिर अंदर जाके कोई वैसा भी वायर वायर कट कर देते हैं, जिससे कि हमारा जो मशीन का जो फंक्शन है वो काम करना बंद कर देता है। तो उसके सेफ्टी के लिए हमें दिया हुआ है ये एंटी रैट कवर, जिसका कि यूज़ हम कर सकते हैं इसमें। और भी आपको बता दें, और कुछ नहीं, ये बस मैनुअल वगैरह हमें मिले हुए हैं। इसको साइड रखते हैं, दिखाते हैं आपको इसके अंदर के लुक के बारे में। तो आपको दिखा दें, ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा टब दिया हुआ है, जो कि हमारा सात के जी का वॉशिंग मशीन है। सात के जी हमारा इसमें अच्छे से आ सकता है कोई भी कपड़ा। ये हमारा टब दिया हुआ है। इधर आपको दिखा दें तो ये हमारा मैजिक फ़िल्टर दिया हुआ है, जिसको कि हम ओपन करके जब भी हम कोई भी कपड़ा साफ़ करते हैं या तो जिसकी उसके कपड़ा की जो भी गंदगी वगैरह होती है इस वाटर फ़िल्टर में जाके हमारी स्टोर हो जाती है। बाद में अगर हम चाहें तो इसको ओपन करके इसको ऐसे ओपन करके इसमें नेट लगी होती है, सारी वेस्ट जो प्रोडक्ट सॉरी वेस्ट मटेरियल जो भी होती है यहाँ पे हमारे आके कलेक्ट हो जाती है। बाद में इसको हम इसको निकाल के इस वॉशिंग मशीन में से अच्छे से इसको साफ़ कर सकते हैं, फिर इसमें हम लगा सकते हैं। तो ये हमारा मैजिक फ़िल्टर दिया हुआ है, इसको हम ऐसे लगा देंगे। और अंदर में मैंने आपको टब का सारा लुक दिखाया। और बात करते हैं, इसको पहले हम बंद करते हैं। ये हमारा जो आप देख रहे हैं पूरा ऑटोमेटिक डोर सिस्टम दिया हुआ है। इसको हमको ऐसे प्रेस करके बंद नहीं करना है, बस हमको ऊपर से ऐसे छोड़ देना है। ये ऑटोमेटिक धीरे धीरे हमारा आके बंद हो जाएगा। जब हम इसको अगर आ, मतलब प्रेसली फोर्सली इसको अगर हम बंद करते हैं तो ये हमारी जो डोर देख रहे हैं वो बाद में जाके ख़राब हो सकती है। और यहाँ पे आपको कुछ हमें फंक्शन वगैरह दिए हुए हैं, बटन्स वगैरह दिए हुए हैं। इसके क्या यूज़ है मैं आपको अभी बताती हूँ। तो यहाँ आप देख रहे हैं फर्स्ट में सॉइल लेवल दिया हुआ है। सॉइल लेवल का आ, ये यूज़ है कि ये कपड़े गं, कपड़े के गंदगी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो क्लॉथ है, कोई भी कपड़ा है कितना गंदा है। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर कपड़ा आपका ज़्यादा गंदा है तो आप हैवी मोड पे करोगे, अगर थोड़ा नॉर्मल है तो नॉर्मल पे, और बहुत ही कम थोड़ा लाइट में गंदा है तो लाइट मोड पे करके आप छोड़ दोगे। इस सॉइल लेवल का हमारा यही यूज़ है। बीपर की यूज़ कर लेते हैं। तो अगर हम जैसे इसको भी प्लग इन करेंगे तो हमारे इसमें से कुछ साउंड वगैरह प्रोड्यूस हो गए। तो अगर आपको साउंड नहीं चाहिए तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कंट्रोल करने के लिए हाई लो ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे हमें वाटर लेवल मिल जाता है। मान लीजिए ये तो हमारा वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिकली है, बट आप चाहो कि मैनुअल इसको कंट्रोल करना चाहो, ऑटोमेटिक सिस्टम ना करना चाहो, तो मैनुअल सिस्टम भी यहाँ पे दे रखा है। यहाँ पे वाटर लेवल दे रख, दे रखा है कि आपको आप कपड़ा डाल दिया, आपको कितना वाटर लेवल सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको दस लेवल तक दे रखा है, आप दस लेवल तक आप वाटर इसमें फिलअप कर सकते हो। और यहाँ पे वॉश हमारा दिया हुआ है, वॉश का भी सिस्टम दिया हुआ है, ये भी हमारा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव तक दिया हुआ है। वॉश आपको कितना करना है ट्वेंटी फाइव तक कर सकते हो। और इसके बाद अगर हम रिंस की बात कर ले तो यहाँ पे हमारा फोर टाइम्स तक दिया हुआ है। आप कितना टाइम्स अगर रिंस करना चाहो अपने क्लॉथ को तो यहाँ पे फोर टाइम्स तक आपको दिया हुआ है, उतना तक आप रिंस भी कर सकते हो। इसके बाद हम इस बात करते हैं स्पिन की। अगर आपको क्लॉथ आपकी ड्राई करनी है तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। एयर ड्राई करना है, हाई करना है, मीडियम करना है, लो करना है, सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं आपको। आप कोई भी स्पिन करने के लिए ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। बात करते हैं इस प्रोग्राम के बारे में, जो कि हमारा इस वॉशिंग मशीन का मेन यूनिट दिया हुआ है। मेन बटन हमारा प्रोग्राम वाला बटन दिया हुआ है। प्रोग्राम बटन में हमें दो बटन मिल जाते हैं, program one and program two. Program one में आपको दिखा दें कि normal, turbo wash, quick wash और स्ट्रॉन्ग दिया हुआ है, जिस आपके कपड़े के ऊपर सेलेक्ट करना होता है कि आपका जो कपड़ा है वो कैसा है। अगर आपका कोई जीन्स सेलेक्ट कर रहे हो, आपको जीन्स आपको उसमें वॉश करना है तो स्ट्रॉन्ग वाला आप यहाँ पे दिया हुआ है, ये वाला मोड आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको बहुत ही जल्दी आपको कपड़ा टाइम की अगर से बचत करनी है तो क्विक वॉश कर सकते हो। टर्बो वॉश भी हमारा वही है, हमारा जो एनर्जी कंजप्शन है टर्बो वॉश आपको भी एनर्जी कंजप्शन करेगा। नॉर्मल में नॉर्मल भी आप यूज़ कर सकते हो। और अगर हम प्रोग्राम टू की बात करें तो यहाँ पे हमें वही चीज़ मिला है नॉर्मल, और यहाँ पे हमें एक बार रिजर्व भी मिल जाएगा। जेंटल जेंटल की बात करें कि अगर आपको कोई उलन कपड़ा धोना है या फिर साड़ी वगैरह धोनी है तो आप जेंटल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। और नीचे में दिया हुआ है टब क्लीन। अगर जब भी आपका सारा कपड़ा साफ़ हो जाए और जो भी इसमें की गंदगी होती है वो हम टब क्लीन ऑप्शन पे जाके हमारी जो टब की गंदगी होती है उसको हम साफ़ कर सकते हैं। तो ये हमारे रहे सारे बटन के फंक्शंस। ऊपर में आपको कुछ ये तो रहा हमारा मैनुअली कि अब जब आप ऑटोमेटिक नहीं करना चाहो, मैनुअली अपने खुद से करना चाहो तो इस बटन का हम यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम थोड़ा ऑटोमेटिक सिस्टम के बारे में। सो गाइस, जैसा कि इसको मैंने प्लग इन कर दिया है, अब थोड़ा सा हम यहाँ पे पावर बटन प्रेस करके इसको हम थोड़ा ऑन करते हैं। तो ये हमारा मेन पावर बटन है, यहीं से हमारा जो वॉशिंग मशीन है ये ऑन होने वाला है। तो ये वाला पावर बटन है, इसको हमने ऑन किया तो आप देखें तो हमारा डिस्प्ले पे कुछ ऐसा शो होने लगा है। अब स्टार्ट करने के लिए हमें यहाँ पे स्टार्ट एंड पॉज बटन भी मिला हुआ है, तो इसको हम प्रेस करते हैं। प्रेस किए प्रेस किए जैसे ही यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा ब्लिंक करने लगा है और यहाँ पे कुछ हमारे जो डिस्प्ले पे दिए हुए हैं वो हमारे लाइट्स वगैरह एलईडी वाले जल गए हैं। यहाँ पे सेंसिंग दिया हुआ है। सेंसिंग का हम बात करें तो जितना आपके अंदर जितना भी आप कपड़ा कोई भी डालते हो उसकी आ, कितना में है आपका कितना आ, मतलब उसका वजन है उसके हिसाब से आपको कुछ नहीं करना है। सेंसिंग होगा, इसका मतलब कि आपको आ, सारा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेगा कि आपका क्लॉथ कितना है, कितना अपने हिसाब से वाटर लेना है, कितना आपको डिटर्जेंट डालना है, सब अपने हिसाब से वो ऑटोमेटिकली करेगा। सेंसिंग अगर ब्लिंक ब्लिंक करेगा तो यही जान लीजिएगा कि सब अपना ऑटोमेटिक कैप्चर कर रहा है। सेंसिंग करने के बाद आपको सोक करेगा, पानी में पानी खुद से लेगा, पानी में सारे कपड़े को डुबाएगा। उसके बाद आपको वॉश करेगा, सारा कपड़ा खुद से आप वॉश करेगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर वॉश हो जाएगा तो राइस भी अपने खुद से करेगा, देन स्पिन भी आप खुद से ही करेगा। तो आपको ऑटोमेटिक सिस्टम पे कुछ नहीं करना है, बस आपको छोड़ देना है, ये ऑटोमेटिक सब करके आपको फिर ये अपना बंद हो जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ और कि यहाँ पे हमें चाइल्ड लॉक सिस्टम भी दे रखा है। सो, इसमें चाइल्ड लॉक का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर मान लीजिए आपका कोई वॉशिंग मशीन रन कर रहा है, आप इसमें कपड़े धो रहे हैं और कहीं भी आप चले गए, आपके घर में कोई भी छोटे बच्चे बच्चे हैं, आके कोई भी बटन अगर प्रेस कर देते हैं तो आपका जो फंक्शन है वो वर्क करना बंद कर देगा। उसके सेफ्टी के लिए चाइल्ड लॉक दे रखा है। अगर चाइल्ड लॉक आप बटन प्रेस कर देते हो तो जो जब उसके बाद अगर कोई भी बच्चे आपके कोई भी बटन प्रेस करेंगे तो इस पर कोई भी इफेक्ट पड़ेगा नहीं। तो चाइल्ड लॉक सेफ्टी के लिए दिया हुआ है यहाँ पे। सो गाइज, मैंने इसके हर बटन और हर फीचर के बारे में आपको बताया। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट हो, अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चलते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye.